स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम सभी सीखेंगे tense के बारे में। tense क्या होता है, tense के कितने भेद होते हैं। अगर आप सभी क्लास टेंथ, क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दे चुके हैं और अभी आपके पास दो महीने का समय है रिजल्ट आने में, तो आप सभी हमारे चैनल पर जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप सभी को हमारे चैनल के द्वारा इंग्लिश के बेसिक्स नॉलेज आप लोगों को दिए जाएंगे। साथ ही साथ आप सभी धीरे-धीरे इंग्लिश बोलने की शुरुआत कर पाएंगे। अगर आपको इंग्लिश बोलने की शुरुआत करना हो तो हमारे चैनल पर आने वाले सभी वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं सबसे पहले आप लोगों को टेंसेस बताऊंगा, साथ ही साथ कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लाइनिंग जो कि डेली लाइफ में हम लोग यूज कर सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं tense की। तो tense को हिंदी में हम लोग काल कहते हैं। tense को हिंदी में क्या कहते हैं? काल। तो टेंसेस होते हैं तीन तरह के। tense तीन प्रकार के होते हैं। पहला है प्रेजेंट tense, दूसरा है पास्ट tense और तीसरा है फ्यूचर tense। ये आप सभी को पहले से पता ही है। तो प्रेजेंट tense का मतलब वर्तमान काल, जो कार्य अभी हो रहा है। पास्ट काल का मतलब भूतकाल, जो कि कार्य हो गया है, वो समय बीत गया है। तीसरा है फ्यूचर, फ्यूचर tense, जो कि आने वाले समय में कार्य होगा, उसे फ्यूचर tense कहा जाता है। तो यही तीनों tense के बारे में डिस्कस करेंगे। और tense में टोटल बारह तरह का, बारह तरह का tense है। जैसे प्रेजेंट tense है, प्रेजेंट tense में चार तरह के उसमें भाग हैं। जैसे देख सकते हैं आप सभी कि जो प्रेजेंट tense होता है उसके चार भेद होते हैं। पहला present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और चौथा है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense। तो एक नाम को याद कर लीजिए यहाँ पर, बाकी बात सब में यही चीज़ सेम हो जाएगा। जैसा पास्ट tense में देख सकते हैं, past indefinite, past continuous, past perfect tense, past perfect continuous tense। ये आठ तरह का सेंटेंस हो गया। बात करेंगे फ्यूचर tense की, तो फ्यूचर tense में भी future indefinite tense, future continuous, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense। तो इस तरह के बारह तरह के वाक्य बनाने आपको सीखने होंगे। तो उसमें भी आपका एक वाक्य तीन तरह का बनेगा। जैसे प्रेजेंट इंडेफिनाइट tense का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए वे लोग क्रिकेट खेलते हैं, ये वाक्य को हम लोग बारह तरीके से बना सकते हैं। इसमें तीन तरीके का बनेगा, वे लोग क्रिकेट खेलते हैं, वे लोग क्रिकेट नहीं खेलते हैं, क्या वे लोग क्रिकेट खेलते हैं। अगर हम लोग इसमें चले जाएंगे तो वे लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, वे लोग क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, क्या वे लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। अगर तीसरे में चले जाएंगे परफेक्ट में, तो इसमें यही वाला बनेगा, वे लोग क्रिकेट खेल चुके हैं, वे लोग क्रिकेट नहीं खेल चुके हैं, क्या वे लोग क्रिकेट खेल चुके हैं। चौथे में अगर जाएंगे तो यहाँ पर समय का बात आ जाएगा कि वे लोग दो घंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं, वे लोग दो घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, क्या वे लोग दो घंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं।
ठीक है? तो इस तरह के कोई एक भी एक वाक्य को हम लोग बारह तरह का अगर बनाने सीखेंगे तो पूरा tense ख़त्म करने में आपको थर्टी सिक्स, छत्तीस टाइप्स के वाक्य बनाने होंगे। तो ये छत्तीस तरह के वाक्य आपको हमारे चैनल पर बनाने के लिए सिखाया जाएगा। तो चैनल पर नहीं जुड़े होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और डेली आप लोगों को कुछ ना कुछ हमारे चैनल पर वर्ड मीनिंग अपलोड होगा। साथ ही साथ आप लोगों को कुछ डेली यूज होने वाले दस या पाँच वाक्य मैं अपलोड करूंगा चैनल पर। तो डेली विजिट कीजिए चैनल को और जाकर वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ताकि आप लोग अपना इंग्लिश का जो बेसिक है उसे आप लोग सही कर पाएँ। और बेसिक अगर सुधार लेते हैं उसके बाद इंग्लिश आप लोग आसानी से बोल पाइएगा। लेकिन बेसिक जो दो महीने का आप लोगों के पास समय है, एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद इसका यूटिलाइज़ कीजिए, उपयोग कीजिए, अच्छा उपयोग कीजिए, ताकि आप सभी का बेसिक इंग्लिश जो है काफ़ी अच्छा से हो जाए कंप्लीट। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी, नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को। धन्यवाद।